दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आपका अपने SCHOLAR STUDY यूट्यूब चैनल पे एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि आज हम बात करने वाले हैं Uttarakhand ITI admission के बारे में, क्योंकि दोस्तों आपको पता ही है कि आपकी जो काउंसलिंग है वो दोस्तों Uttarakhand में स्टार्ट हो चुकी है और आपकी जो लास्ट डेट थी वो दोस्तों यहाँ पर 1 अक्टूबर 2021 थी, जो कि दोस्तों अब चेंज कर दी गई है। यानी कि अब ये जो डेट है वो दोस्तों यहाँ से बढ़ा करके अब इसकी डेट जो है वो दोस्तों आपका 5 अक्टूबर कर दी गई है। तो दोस्तों इसी से संबंधित आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप हमारे आईटीआई के टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिससे कि दोस्तों आप लोगों को पल पल की अपडेट मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं ये एक नोटिस है जो कि Uttarakhand ITI के तरफ से जारी किया गया है, जिसमें आपसे क्या कहा गया है मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आपसे बताया गया है कि आपके ज़िले में, यानी कि दोस्तों यहाँ पर मैं पढ़ के बता देता हूँ, अभ्यर्थियों द्वारा प्रवेश हेतु जिले के संस्था व्यवसाय के निःशुल्क विकल्प दिए जाने की तिथि। यहाँ पर दोस्तों तिथि देखिए लिखी हुई है 29 सितंबर 2021 से 5 अक्टूबर 2021 तक। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्या लिखा है मैं बता देता हूँ। शैक्षिक अर्हता के अनुसार संस्था व्यवसाय के विकल्प दिए जाने अनिवार्य होंगे। पूर्व में ऑनलाइन आवेदन के साथ दिए गए विकल्प मान्य नहीं होंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपसे ये कहा गया है कि यदि आपने अभी तक अपने आईटीआई में, यानी कि जिस आईटीआई में आप एडमिशन लेना चाहते हैं उस आईटीआई में नहीं गए हैं, तो वहाँ पर अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर के पहुँच जाइए। वहाँ पर पहुँचने के बाद आपको एक फॉर्म दिया जाएगा। फॉर्म में दोस्तों आपको कुछ ट्रेडों के नाम लिखने होंगे जो कि आपको चाहिए होता है। ठीक है दोस्तों, तो जो भी ट्रेड आपको चाहिए हो, जैसे इलेक्ट्रीशियन, फिटर, कोपा, जो भी आपको चाहिए हो वो आपको दोस्तों दोबारा से उस फॉर्म में भरनी होगी, क्योंकि जो आपने ऑनलाइन भरते समय दिया था ट्रेड वो दोस्तों ट्रेड यहाँ पर मान्य नहीं है। इन्होंने यहाँ पर पहले ही कह दिया है, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो आप लोगों को नई ट्रेड भरनी है। उसके बाद यहाँ पर 7 तारीख को, ठीक देख सकते हैं दोस्तों नीचे लिखा हुआ है, जब आप लोग 5 तारीख तक वहाँ पर एडमिशन के लिए अप्लाई कर देंगे। ठीक है दोस्तों, जब 5 तारीख तक आप लोग अप्लाई कर देंगे, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर 7 तारीख को, यानी कि दोस्तों केवल 2 दिन बाद आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो दोस्तों स्कूल में चिपकाई जाएगी। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है प्रवेश हेतु आवंटन चयन सूची का संस्था स्तर पर प्रकाशन, यानी कि दोस्तों ये जो प्रकाशन होगा वो दोस्तों यहाँ पर ऑनलाइन नहीं होगा, यानी कि आपको साइट पर इसकी कोई भी जानकारी नहीं मिलेगी। यहाँ पर जो आपको जानकारी मिलेगी वो आपको अपने कॉलेज में जा कर के देखना होगा। कब देखना होगा तो चार सात अक्टूबर 2021 को अपने कॉलेज में जाना होगा, जिस कॉलेज में आपने एडमिशन के लिए अप्लाई किया है। वहाँ जाने के बाद दोस्तों संस्था यानी कि जो संस्था होती है उसके मेन गेट पे आपको एक सूची चिपकी हुई मिलेगी जिसमें सभी स्टूडेंट के नाम होंगे जिन्होंने वहाँ पर एडमिशन के लिए अप्लाई किया होगा और जिनको वहाँ पर सीट जो है दी गई होगी। तो वहाँ पर दोस्तों जा कर के आपको अपनी सीट चेक करना है, आपको सीट मिली है या नहीं मिली है। यदि दोस्तों आपको वहाँ पर कोई भी सीट नहीं मिलती तो फिर आपको सेकंड सूची का इंतज़ार करना होगा। सेकंड लिस्ट दोबारा जब जारी की जाएगी तो उससे संबंधित जो जो भी जानकारी होगी वो दोस्तों हम आपको देंगे। अभी दोस्तों केवल फर्स्ट लिस्ट से संबंधित जानकारी थी जो कि दोस्तों मैंने आपको यहाँ पर दे दी। अब इसके बाद दोस्तों सेकंड लिस्ट से संबंधित जैसे ही जानकारी आएगी वो भी मैं आपको यहाँ पर जानकारी देता रहूँगा। तो दोस्तों स्टेप बाय स्टेप आपको सभी जानकारी यहाँ पर आईटीआई से संबंधित मिलती रहेगी। तो आप लोग हमारे आईटीआई वाले टेलीग्राम ग्रुप से जरूर जुड़िएगा जिससे कि आपको पल पल की अपडेट मिलती रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए। आपसे मिलेंगे अब हम अगले वीडियो में।